दसंबर 2022 में थर ब्लाक वन के 1320 मेगावाट के कोईले से चलने वाले पावर प्लांट के दूसरे 660 मेगावाट जूनत की काम्याब हम आहंगी के बाद थर ब्लाक वन इंटिग्रेटिड मायन पावर प्रजेक्ट बहुत जल्द अपनी कमर्शल ऑपरेटिंग तारीख को हासल करने के रास्ते पर गामजन है एक अशरिया तीन गेगावाट की पूरी सलाहियत पर कोईले से चलने वाले पावर प्लांट से तकरीबन 40 लाग पाकस्तानी घ्रानों के लिए सस्ती और काबले इत्मात बिजली पैदा करने की तवक्व है बिल्डर्स की अन्थक कोशिशें शांदार कारकरदिगी के पीछे मुहर रखें थर कोल फील में खुश्क साली, थोड़ी बारश और तेज हावाँ के साथ एक जेली ट्रॉपिकल रिगस्तानी आबो हावा है और सबसे ज्यादा दर्जा हरारत 51 डिगरी सेंटी ग्रेट से ज्यादा है थर बलागवन इंटरग्रेटड कोल माइन पावर प्रजेक्ट पाकिस्तान की तावनाई की तरक्की के लिए बहुत एहमियत का हामिल है यह मुनसुबा चीन और पाकिस्तान के दर्मियान गहरी दोस्ती का भी गवा है दिसंबर 2022 में थर ब्लॉक एक कि 1320 मेगावाट के कोईले से चलने वाले पावर प्लांट के दूसरे 660 मेगावाट यूनिट की बयक वक्त कामयाब शुरूआत के बाद थर ब्लॉक एक Integrated Mine Power Project बहुत जल्द कमर्शल आपरेशन का आगाज करने वाला है जब ये बिजली घर मुकमल होगा तो इसके बाद ये तवक्व है कि इससे 1.3 गेगावाट कोईले से चलने वाला पावर प्लांट तक्रीबन 40 लाख पाकिस्तानी घरानों को सस्ती और काबले एतमाद बिजली महया करेगा थर ब्लॉक एक Integrated Mine Power Project के बारे में मजीद जानने के लिए आए तफसिलात पर एक नज़र डालते हैं थर ब्लॉक वन Integrated Mine Power Project पाकिस्तान के सुबा सिंध के जनूब मश्री की हिस्से में सहराय थर में वाकिए है थर कोल्ड फील्ड पाकिस्तान का सबसे बड़ा और दुनिया का सात्मा बड़ा फील्ड है जिसमें लगनाइट का तखमीना 175 बिलियन टन से ज्यादा है और सहराय थर में 9000 मुर्बा किलो मीटर से ज्यादा के रखबे पर मोहीत है पाकिस्तान में थर ब्लॉक वन Integrated Coal Mine Power Project 150 मुर्बा किलो मीटर पर फैला हुआ है और इसमें 3.8 बिलियन टन भूरे सिया लगनाइट के जखायर मौजूद है इसकी कानकुनी के लिए एक अलैदा टरक इस्तेमाल किया जाता है जो के कम कीमत होने के साथ एक मुनासिब टेकनालोजी का हामिल भी है ये प्रोजेक्ट मेकनाइजेशन के जरीए बड़े पैमाने पर पैदावार हासिल करता है और पिट हेड पावर स्टेशन के इलावा खुदकार बेल्ट कन्वेंग मौड को इस्तेमाल करता है जिससे नकलो हमल के फासले में नुमाया कमी वाके होती है प्लाक वन एंटिग्रेटड कोल माइन पावर प्रजेक्ट के लिए कोईले की कान 7.8 मिलियन टन की सालाना पैदावारी सलाहियत के साथ मुनसुबा बंदी की गई है और इसमें 660 मेगावाट के कोईले से चलने वाले दो पावर प्लांट्स हैं यह मनसुबा पाकिस्तान के 40 लाग गरानों को 1320 मेगावाट मुकामी, सस्ती और काबले इतमात बिजली फ्राहम करने की सलाहियत रखता है थर ब्लॉक वन इंटिग्रेटिड कोल माइन पावर प्रोजेक्ट चीन पाकिस्तान इक्तसादी राहदारी यानि सी पैक के तहट एक तरजी ही मनसुबा है इस मनसुबे के दो हिस्से हैं एक 660 मेगावाट के अल्ट्रा सुपर क्रिटिकल पावर प्लांट के दो यूनट और एक सपोर्टिंग लिगनाइट ओपन पिट कोईले की कान है जिसकी सालाना पैदावार की गुंजाइश 7.8 मिलियन टन है यहां पावर प्लांट का कंट्रोल रूम है और एक बार जब यह प्लांट पूरी सलाहियत के साथ काम शुरू कर देगा तो यह पाकिस्तान में मकामी कोईले से चलने वाला सबसे बड़ा और जदीद तरीन टेकनालोजी का हामिल प्लांट होगा शंगाई एलेक्ट्रिक इस मनसूबे का कंट्रोलिंग हिसा रखती है इस मनसूबे के लिए कोईला मकामी तौर पर लेगनाइट से हासल किया जाता है पावर प्लांट रवायती थर्मल पावर प्लांट के मकाबले में तेजाब गेस के इखराज और सिल्फर डायाउकसाइट के कम इखराज के साथ आला खालिस कारकरदगी के साथ काम करेगा घर ब्लॉक वन इंटिक्रेटिड कोल माइन पावर परजेक्ट सी पैक का जैली मनसूबा है ये हकूमत है पाकिस्तान की दरव से तवानाई की हिफाज़त को बेहतर बनाने और तेल से कोईले पर मुंतकिल होकर बिजली की पैदावार की औस्त लागत को कम करने की कोशिश का हिस्सा है इस मनसूबे से कौमे ग्रिट को तक्वियत मिलेगी और इंधन की लागत की बुनियाद पर जरे मुबादला की बचत होगी थर कोल पावर प्रजेक्ट ने हमेशा सब्स और पायदार तरकी के स्ट्रेटिजिक मुकासद की पासदारी की है लोग हमेशा ये समझते हैं कि कोईले की कानकोनी और कोईले से चलने वाली बिजली की पैदावार नुमाया महुलियाती आलूदगी का सबब बनेगी ताहम थर कोल पावर प्रजेक्ट की नमायंदगी करने वाली नई कोल पावर ने पहले ही बड़ी तादाद में जदीद टेक्नालोजी के इस्तमाल के जरिए इस मनसूबे की सबसफाई की सबसे बड़ी डिगरी हासल कर ली है हमने तामिराती अमल में तहफूज को बेहतर बनाने, तवानाई के तहफूज कार्बन के इखराज को कम करने और महुलियाती तवाजन को बरकरार रखने के लिए मतादद एक्दामात किये हैं इस मनसूबे के तहट सेफ प्रोडक्शन मन्स अक्टिविटीज जारी रहेंगी जिन में पोशीदा खतरात से निमटने, कवानिनों जबाबित से आगही की महीं चलाने और तहफूज महुलियात की जिम्यदारी के बारे में लोगों को आगाह करना शामिल है इसके साथ-साथ हम दरख लगाने और गरीन टेकनालोजी के जरीए एक साफ और खुबसूरत खिटा बनाने के लिए पुरूमीद है सबसे पहले हम जदीद चीनी टेकनालोजी का इस्तेमाल कर रहे हैं और ये मनसूबा चीन में लागू आला तरीन कोड्स और मायरात के मताबिक बनाया गया है लहाजा महौलियाती नुक्त नजर से हमें यकीन है कि इस पावर प्लांट को महौल दोस्त अंदाज में डिजाइन करने के साथ साथ बनाया और चलाया जा रहा है दूसरा हम मुस्तक्विल में थर के इलाके में काबल तजदीद तवानाई के इमकानात को तलाश करेंगे तवानाई का एक मजमूवा तवानाई की फराहमी के एक और हल के तोर पर अंजाम दिया जाएगा इस शानदार कारकरदगी के पीछे इसके बनाने वालों की अंथक कोशिशें और मेहनत कारफर्मा है हर कोल फील्ड, खुश्क साली, फलकी बारिश और तेज हवाओं के साथ एक जेली ट्रॉपिकल रेगिस्तान आब और हवा के खिते में वाके है और इसका दरजाए हरारत 51 डिग्री सेंटिकरेट से भी ज़्यादा है इस पर काम का आगास करने वाले मेमारों ने शदीद मुश्किलात का सामना करते हुए रेट के सहरा और टीनों को किसी जादूई ताकत से इस अजीम उल्चान मनसूबे में तब्दील किया आईए इस पर मजीद जाने के लिए रिपोर्ट देखते हैं चीन और पाकिस्तान के दर्मयान 2014 में थरकोल पावर सीरीज के मौईदे पर दस्तखत ने बेल्टन रोड के फ्लैगशिप प्रोजेक्ट के बाजापता आगास की निशान दही की ये चीन पाकिस्तान इक्तिसादी रहधारी का पहला कोईला पावर इंटिगरेशन प्रोजेक्ट है तकरीबन तीन बिलियन अमरीकी डॉलर की कुल सर्मयाकारी के साथ इस बार दस्तखत किये गे थरकोल फील, कोल माइन और पावर स्टेशन का मनसुबा चीन पाकिस्तान की मेश्चत के लिए एक तरजी ही मनसुबा है ये चीन पाकिस्तान इक्तिसादी रहधारी और खुद पाकिस्तान दोनों में कोल पार इंटिगरेशन का पहला मनसुबा है हमने इस प्रोजेक्ट को 2014 में तैयार करना शुरू किया था तकरीबन दस साल की तरकी के बाद हम इस मुलक के बारे में बहुत कुछ जानते हैं ना सिरफ इसकी मांग बलके ये भी के यहां कारोबार कैसे करना है लहाज़ा हमें यकीन है के हम जदीड टेकनालोजी के साथ मौजूदा और मकामी मांग के बारे में बेहतर आ गही के साथ इ ये एक विहतर पॉजिशन में होंगे। वहां रेत और उंटों के सिवा कुछ नहीं था। उस वक्त बहुत से लोगों को यकीन नहीं था कि हम सहरा के वस्त में इतना बड़ा प्रॉजक्ट मुकमल कर सकते हैं। मेरा ख्याल है कि ये इसलिए हकीकत का रूप धार सका क्यूंके हमारे पास एक बहुत अच्छी टीम है। इसमें चीन और पाकिस्तान दोनों मुलकों के माहिरीन और कारकुन शामिल हैं। हम कई बरसों की तरकी और महनत के बाद यहां तक पहुँचे हैं। जो चीज मुझे सबसे ज्यादा मुदासिर करती है वो ये है कि हर कोई अपनी पूरी कोशिश कर रहा है। यही खाब को हकीकत में बदलने की बुन्यादी वज़ा है। मैंने पहले पाकिस्तानी मुलाजिम के तौर पर दो साल कबल इस प्रोजेक्ट पर काम करना शुरू किया था। हमने इस प्रोजेक्ट को मारलावार बनाया। जैसे बच्चे ब्लॉक्स में खेलते हैं, पहेली बनाते हैं और एक छोटा सा टावर बनाते हैं। उन दिनों हमारे पास तीन वक्त का खाना खाने की जगा भी नहीं थी और अमूमन ताजा खाना दस्तियाब नहीं था। हमें ठंडा खाना खाना पड़ता था, तकरीवन एक साल तक यही हालात रहे। हमें बहुत से मुश्किलात का सामना करना पड़ा था। इतने चालिंजों के बावजूद, इसको बनाने वाली टीम मकामी कम्यूनिटी को माशी फवायत फराहम करने में मसरूफ है। ये मनसूबा हिते की समाजी तरकी के लिए भी एहम है। शंगाई एलेक्ट्रिक ने इन तरक्याती कोशिशों में एक फाल किरदार अदा किया है। जिससे तालीम, सेहत, बन्यादी धांचे और किते के मजमूई तर्जे जिंदगी को बेहतर बनाकर मकामी थर कम्यूनिटी को फायदा पहुंच रहा है। हमने पहले मकामी लोगों के लिए चीनी जुबान का एक मौसर मरकज कायम किया है ताके वो अपने बच्चों को चीनी जुबान सीखने, हमारे प्रोजेक्ट पर जाने और मुम्किना तोर पर काम तलाश करने के लिए भेजें। हमारे पास इस वक्त 6,000 से ज्यादा काम करने वाले नीम हुनरमंद कारकुनान है और इन में से अक्सर का तालुक आजपास के इलाकों से है। ये एहम नुकात में से सिर्फ एक नुकता है। मुझे यकीन है कि हम इस पर फखर कर सकते हैं। शंगाई एलेक्रिक कंपनी मकामी मुलाजमीन की पेशा वराना महारत और तरबियत को भी बहुत एहमियत देती है जो मकामी हुनर की तवील मुद्दती तरकी को तहरीक फराहम करती है। थर ब्लॉक वन इंटिग्रेटिव कोल माइन पावर प्रॉजेक्ट बेल्ट एंड रोड का मॉडल प्रॉजेक्ट बनने के साथ साथ रोजगार के मौाके पैदा करने, लोगों की रोजी रोटी को यकीनी बनाने और सकाफत में रंग बनने के मिशन को बरकरार रखेगा। थर ब्लॉक वन इंटिग्रेटिड कोल माइन पावर प्रॉजेक्ट पाकस्तान की तावनाई की तरक्की के लिए बहुत एहमियत का हामिल है। में मदद देगा बलके ये तावनाई के धांचे को बेहतर बनाने और पाकस्तान की विजली की हिफाज़त को यकीनी बनाने में भी आहम किरदार अदा करेगा। इसके साथ साथ पाकस्तान इस मनसूबे की बदालत हर साल कीमती जरे मुबादला की बचट भी कर सकेगा। मुल्क के गर्दशी कर्जों को कम करने और कौमी तावनाई की सलामती को मजबूत बनाने में मददगार होगा। सबसे पहले ये कि इस प्रोजेक्ट के तहट धर का कोईला इस मुल्क में कोईले के पाहत तस्द्याब वसायल के तोर पर इस्तेमाल किया जा रहा है जो के पाकिस्तान के लिए एक बहुत कीमती तोफ़ा है। ठेर के कोईले का बेहतर इस्तमाल यकीनी तोर पर पाकिस्तान के तवानाई के मुस्तबिल का एक बहुत आहम हिसा होगा इसलिए हमें यकीन है के जिदी टेक्नालोजी और अपनी मिखनत से हम ना सिर्फ पाकिस्तानी बिजली के टेरिफ की मजमुई लागत को कम करेंगे बलके हम पाकिस्तान की कौमी तवानाई के तहफुस को वढ़ाने में भी मज़द कर सकते हैं दूसरी तरफ ना सिर्फ चीनी बलके बहुत सा पाकिस्तानी अमलाभी यहां काम कर रहा है हमारे मताबे की इस प्रॉजक्ट पर हम पहले ही 8000 से जायत पाकिस्तानियों को बराहरास्त मुलाजमत के मबाते पराम कर चुके हैं उन में से बेश्टर यहां प्रॉजक्ट के आगास से ही काम कर रहे हैं आज का सीपेक एक्स्टोरर देखने के लिए शुक्रिया आपसे आएंदप प्रोग्राम में मुलाकात होगी तब तक के लिए इजासेत दीचिए